खलारी परखंड मुख्या संद का किया गया गठन पुतुल देवी बनी अध्यक्ष सोमवार को खलारी परखंड मुख्या संद का गठन किया गया जिसमें शर्व शम्मती से पुतुल देवी को अध्यक्ष बनाया गया जबकि सिवरत मुंडा को उपाध्यक्ष, तेजी किसपोटा को सचिव, मलका मुंडा को अप सचिव, पुस्पा खलको को कोसाध्यक्ष, सिवनात मुंडा को उपकोसाध्यक्ष बनाया गया इसके अलावा सन्रक्षक में संतोष कुमार महली, पारस नाथुराओं, सेवा उराओं, सुनिता देवी, ललिता देवी, सीला देवी, दीप माला कुमारी, सांती देवी को सर्वशम्मती से सन्रक्षक चुना गया इस मौके पर कई पंचायत परतिनीधी भी उपस्थित थे मुख्या सन्र में नौनिर्वाचित पराधिकारियों को उपस्थित लोगों ने धेर सारी बधाई दी है आज कमिटी के गठन हुआ है इसमें सचीव, अध्याच, उपसथित, उपसथित, संदच्षक का चिना किया गया है जो भी कार होगा उस पर हम लोग सब का सहयोग से होगा और हम लोग सभी का एकता होना बहुँ जरूरी है आज खलारी परखन अंतरगत बुख बुखा पंचाच सचीवाले में सभी मुख्या का बैठक रखा गया बैठक का उदेश था मुख्या संग बनाना और उसका गठन करना जिसमें सभी पद के लिए चैनित किया गया है इस संग का उदेश रहेगा कि जो भी परखन में पंचायत में विकास सम्मंधित या अन्य समंधित समस्या आएगी उस पर सभ योग रहेगा उस काम को सफल बनाने के लिए और जो भी सरकारी योजना है उसको धरातल पर सही समय से उतारने से और सही कार करने में सभी संग सहयोग करेंगे